हलो दोस्तों विजय केडमे में आपका स्वागाते आज हम लेकर आएं पेटोगोजी पर क्लास नमबर 12 तो अभी तक भी जिन्होंने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं वे जरूर होने देख लेए चलिए सुरू करते हैं आज की क्लास पहला प्रसने निम्न में से कौन सी अधिगम की विदिया है अवलोकन विदी करके सीखना सुप्त अधिगम वासामोईग विदी या यह सबी तो देखें कि कौन कोई सी विदिया होती है जब हमने आपको इसी इसका सिलेबस पढ़ाया था तो हमने आपको वहां नहीं बताई जी हमने आज इस वीडियो में उसे सामील की है तो हम पहले देख लेते हैं कि क्नकों सी वीडिया ओती है उसके बाद देखी कूछ प्रमूग वीडिया हैैं means learning की कौनकों सी महत्मूण वीडिया है तो वह नीम लिख ते लिएखिए सब सबसे पहले क्या होता है देखिए एकसी वीधी होती है इस वीधी के दोरा सबसे पहले कोई बी बालख है तो झाल्दे से जल्डी सीख लेता है और और साही Сाहित वह जो 104 चाहिए तक याद रेता है और इस विदिका जो प्रतिपादन क्या है वो किसने का बेंडूरा ने क्या है तो एक बार अब हम इसे रीट कर लेते हैं यह सिख्षा मनवेग्ज्यानिकों का मत है कि बालक किसी प्रक्रिया को प्रेक्षण के द्वारा जल्दी या अधिक जल्दी से सीख लेता है और इस विदिक में बालक जल्दी से सीख लेता है और सीखने के बाद उसे लंबे समय तक धारन करता है मतलब क्या जल्दी से एक तो सीख जाते है और साथी साथ लंबे समय तक व ब ändूराने किया है बात करते हम आगे दूसरी विद्या होती है प्रेक्षन विदी आधिकम की अगर सीखने के वडियो की बात करें तो अप दूसरी होती है विवेचना विदी क्या होती है इसमें देखे जो भी मतलब एक तो सबसे पहले student को क्या होता है गुरूप में रखा जाता है और साथ ही साथ वो कोई भी उन्हों विसे दिया जाता है तो वो उसके क्या merit से हैं क्या डी merit से हैं उसके क्या lab है हानी है क्या उसके गुर्ण हैं दो से इन सब पहे विवेचना करते हैं और फिर जो बालक के जीद विसे में अगर कुछ रूची है तो वो करते हैं उसके हर एक पहलू का मुल्यांगन करता है हर एक पहलू को देखता है और फिर एक वो निसकर्श पहोंचता है तो यह होती है विवेचना विदी और इसमें इबेल ने क्या कहा है इबेल का मत है कि चुकि जब छात्रों में सहभ आगिता की भौना वढ़ती है और सहाब आकिता की भावना उत्पन होती है इसलिए इस प्रकार से सीखा गया या घरंड किया गया विसाइ बालकों को अधिक समय तक याद रहता है इनका इवेल का क्या बोलना था इवेल का कहना था कि इस विदी में जितने भी मतलब छात रहें या स्टुडेंट हैं वो मतल इतना सा याद रखना है कि कौन-कौन सी विदीया है और किवल आप उनके नाम याद करेंगे और इससे ज्यादा आपको इसमें कुछ भी नोट करने क्या हो सकता नहीं है एक बाद पढ़ देते हैं इसमें बालक प्राया समूव में सीखे जाने वाले विसाई के गुंड दो हैं कि दौरा सीखना की नाम यह लिख लीजिये इसमें लिख लीजिया रख प्रति पादत का नाम जरूर लिख लीजिये बेन्डूरा है उसके बात हम बात करते हैं कि दूसरी वीधी कौन सी थी तो दूसरी विवेचना वी थी क्यवाल आप नाम नौट करते जाएए अब करते हैं हम आगे करके सीखना करके सीखना मतलब क्या होता है कि कुछ भी आप काम आगर आप सीख रहे हैं तो आप खुदी उसको स्वयम करकर के देख रहे हैं माले जैसे हम आपको आज हमने अकाउंटिंग के जनरल इंट्री पढ़ाई तो हमने आपको जनरल इंट्री पढ़ सिद्धान क्या बोलता है कि कोई भी आप नई चीच पढ़ेंगे तो सुरू में टूटियां होंगी लेकिन जैसे जैसे आप लगातार आप प्रयास करते जाएंगे आपकी टूटियों की संख्या उसी अनुपात में कम होती जाती है और एक समय ऐसा भी आ जाता है जिस समय आम तूटि रही तो आप संपन या पूर्ण कर देते हैं तो यह थान डाय का सिद्धान था यहां पर भी देखो क्या वर्ड़े करके सीखना अगर करके सीखते हैं तो क्या होगा आप उस कार्य को तेजी से सीख लेंगे तो यह तीसरी विदी थी इसका भी आप नाम नोट क यह दोनों बढ़ एक दुसरे के कैसे हैं पूरा खे आवरत्ती करण वीडियो में बाला किसी पार्ट को क्या करता है सीख लेने के बाद उसे क्या करता है मन ही मन में धुराता है मतलब देखिए हम आपको अगर कुछ पढ़ाते हैं तो आप उसको याद कर ले तो तो याद करन प्रॉपल याद नहीं आ रहा है तो फिर आप उसे एक बार और रिविजन कर लें और अगर आपको कोई कॉंसेप्ट नहीं समझ में आता तो आप दो बारा उस वीडियो को देख लिए आप डेफिनेटली समझ में आ बहुल सुधाने का क्या लिखा है यहां पर बहुल सुधाने का कुछ यह तोषर मिल जाता है बात करते हैं अगली विदिव याद समझ कर सीखने की विदिदे कि सपत उसमें कुछ आप का कुछ एडीसं कर रहे हैं अगर आपने कुछ चीच पढ़ यह उसको आप ने समझ लिया तो समझ मतलब नहीं और चाले सीखिक गाई विसायो के सवरूप तता सीखने वाले बालकों के विक्तित पर प्रकाट डाला जाता है देखे इन्होंने क्या कहा है कि जो रटने की विदी होती हो छोटे बालकों के लिए अधिक उपयोगी होती है लेकिन बड़ों के लिए कौन सी समझ कर सीखने की विदी बड़ों क तर ड्रट कर रटकर तता समझ कर सीखने वाली एक यह विदी थी एक विदी थी आऊ रति करेंदो पूरा निरक्षन विदी एक विदी कर के सीखना विदी एक विदी थी वीवेचना विदी और एक होता Ben दोरा सीखना तो आप अब बात करते हैं, यह सीखने की विडिया थी तो question यह था कि निम्न में से अधिकम की कौन सी विडिया है, अब लोकन विडि़ी करके सीखना विडिया, सामुहिक विडिया यह सभी, तो आप सभी इसका उत्तर दे सकते होंगे, इसका सही उत्तर क्या होगा, आपको पता होगा तो देखें, इसका जुस्तर ही उत्तर है, वह है, डी, यह सभी, अब हम बात करते हैं, आगे, यह आपने नोट कर ली होगी, इस रट करता था समझ कर सीखने की विडिया अब उसके बाद है यह, कि सिख्छन और अधिगम, option है, एक ही सिख्छे के दो पेलु है, सिख्छन से अधिगम तथा अधिगम से सिख्छन की प्राप्ति होती है, दोनों गयात्मक प्रक्रिया हैं, उप्युक्त सभी, तो दीखें, यह आपको पता है कि एकी सिख्छे के दोनों पेलु है, साथी साथ आप जब सिख्छन से अधिगम, मतलब आप कुछ पढ़ाते हैं, तो आप सीखने के सूच के सिख्धान्त की सेक्षिक उप्योगिता निम्न में से नहीं है, क्या बोल रहा है वो, कि सीखने के सूच के सिख्धान्त की, देखें, हमने आपको सूच का सिख्धान्त पढ़ाया है, या अंतरदस्टी का सिख्धान्त पढ़ाया है, इंसाइट थेओरी जिसे काते हैं, तो इस में क्या कहedyं हैं कि याा सिद्धान्त पाथ पत्ट करम के विविन देखेंगे, अगर आप कोई वीडियो को देख रहा है है उसने से पुराने वीडियो नहीं देखें तो आप पहले उन वीडियो को देख ले क्योंकि या उसके बाद ही ही बनाए हुए कोश्चन से तो इसलिए आप उससे देख लेंगे तो आपको रेफिनेटली कोश्चन बनेंगे और साथी साथ आपको अब्जेक्टिव भी समझ में आएंगे तो देखे सीखने के सूच के सिद्धान्त की सेक्षिक उपयोगिता निम्न में से नहीं है या सिद्धान्त पार्टिकरम के विविन विशायों को समगर करने पर बल देता है या सिद्धान्त या सिद्धान्त के अनुसार अंतरदफ्टी का उपयोग बालक तभी कर सकता है जबकि उसे संपूर्ण परिस्थिती का ग्यान हो या सिद्धान्त समय पर सीखने पर बल नहीं देता है या सिद्धान्त का प्रयोग कठिन विसयो जैसे गड़ित भोतिक सास्व विज्ञान के अन्य विसयो के लिए अत्यान्ति उपयोगी होता तो देखिए जो इंसाइट थेउरिया या सूच का सिद्धान्त है या वो नहीं कि वो इसे च्छी उपयोगी ता मतलब उसका जब हम टीचिंग करते हैं या पढ़ाते हैं तो उसमें से निमने में से कौन सी नहीं है तो यहाँ इसका जो पॉइंट नमबर सी है वो नहीं है उसमें लिखा है कि या सिद्धान्त समय पर सीखने पर बल नहीं देता है तो यह क्या है यह इसका सही उत्तर है तो इसका सही उत्तर क्या है सी अब बात करते हैं हम आगे आप यह सब नोट कर लीजें काफी बच्छे नोट सो बना रहे हैं मैं उन्हें फिर एक बार कहूंग वेरी गुड और साथ ही साथ यह हमारा वाट्सेप नंबर है अगर आपको कहीं प्योंकि कुछ डाउट आता है तो आप हमें वो डाउट अगर आपको कुछ कुछ नहीं समझ माया हो तो आप हमें वाट्सेप पर उपिक भेज दीजे काफी सारे बच्चों ने भेजी हैं और म किसी के टॉपिक कोश्चन डिया डाउट रह जाता है तो वापस से जिस समय हम वो यूनिट पढ़ें तो आप आपकी बुक पर एक पेज नंबर बना लें और जब हम पढ़े तो उस समय भेज़ दीजिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा तो यह हमारा वाट्सेप नंबर 8962429653 और साथी साथी आप जिन्हों ने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है वे जरूर सब्क्राइब करें बेल आइकान पर क्लिक करें ताकि जो भी हमारे वीडियो हम डाले उसका तुरंत आपको नोटिफिकेसन मिले साथी साथ लाइक करना और सेयर क करना बिलकुल भी ना भूले ताकि जो भी बच्चे घर से बेट के तैयारी कर रहे उन तक यह वीडियो पहुच सके तो बात करते हैं अगे यह आपको सीखने के सूच का सिद्धान्त की सेक्षी उपयोगिता नीमने में से नहीं है तो इसका जो उत्तर था सी या सिद्धान किस जानवर का प्रयोग किया गया था अगर आपने हमारे सारे वीडियो देखे होंगे साथी साथ तो आपको यह इसका उत्तर याद होगा कि सीखने के सूच के सिद्धान में किस जानवर का प्रयोग किया जाता है बंदर पर चिंपेंजी पर कुते पर बिल्ली पर तो दोनों के ही आपकी हमवरक में एक स्टुडेंट ले लिक हर मुझे बहर जा था, जब मैंने देखा था, कमेंट उसके बाद मैंने अभी प्राइड करने वाले कारकрем पड़ा हैं तो आप बताएक कि कौन कौन से कारक यह जो आपकी लर्णिंग को प्रोभावित करते हैं कि अगर किसी ने उस वी डिपायो को नहीं देखाये जरूर देख लिए तक लोग नदेख रहे होंगे उन्हें इस कांसर पता होगा कि अधिगं को प्रभावित करते हैं तो भूक और परिफ़क्विता मेच्यूरिति जिसे कहा जाता है ब्रसंसा और निंदा प्रभावित करते हैं सीखने को प्रभावित करते हैं तो इसका जो सही उत्तर है वह है डी ये सभी जिसने भी उस वीडियो को नहीं देखा है वो देख ले उससे डेफिनेटली एक कोश्चन बड़ी असानी से बन जाएगा बात करते हैं अब हम आगे सीखने में रुकावाट आने का कारण है देखिए अगर आप कुछ भी चीज़ सीख रहे हैं तो उसमें किस कारण से रुकावाट आने का कारण क्या है पुरानी आदतों का नई आदतों से संगर्स कारी की जटलता सारे रिक सीमा तो ये सभी की सभी जो आदते हैं जैसे आपक सीधी बाते सीखने में रुकावट डालेगा कारी के जल दिलता पेड़ों को यह कटिन सब्जेक्ट है तो अब आपको यह थोड़ा सा आपके सीखने में रुकावट डाल रहा होगा आपकी सारा रिक्सीमा मान लीजे को एक दो घंटे पढ़के ठक जाता हो तो यह सभी सीखन प्रोवलम नहीं है अब हमारे वीडियो को देखते हैं साहसाँ आप यूटूब पर वीडियों देखते हो उनके टीन भीनदियां दिखती होंगी इस पर हमाफ वैबिएनप करेंगे ऑप को एक quality का option मिलेगा उस quality के option पे आप क्योंकि हमने हमने हमारी team से बात की थी तो उन्होंने यही कहा कि अगर यह quality अच्छी quality पर चलाएंगे तो वीडियो definitely visible होंगे तो आप 3060 या इससे ज्यादा पर अगर हमारे वीडियो को चलाएंगे तो definitely अच्छी दिखेंगे अगर फिर भी आपको problem आती है 3060 पर चलाने के बाद भी तो आप हमें comment box में लिख सकते हैं या आप हमें हमारे whatsapp number पर लिख सकते हैं तो बात करते हैं हम आगे लक्षी प्राप्टी में सूच का कितना महत्वे मान लेजिए आप जो भी भी लक्ष को प्राप्ट करना चाहते हैं तो आपके सूच और समझ का कितना महत्वे लक्ष को प्राप्ट करने में इसा किसने माना है तो इसका सही उत्तर है C driver ने माना इसे आप important mark कर ले important question है यह एक most important question है इसे आप important जरूर लगा ले साथी साथ यह question में important लगाना भूल गया था यह वाला question तो इसे भी note कर ले आप यह एक important question है कि सीखने किस जानवर का प्रयोक किया गया था है most important question है बताने से रहा गया था तो आप इसे important mark कर ले साथी साथ यह जो dog है केट है यह भी important है इनके भी concept क्योंकि यह पूछे जा सकते है और यह सब हमने आपको काफी कुछ पढ़ा रखा है तो काफी आपको समझ में आ रहा होगा लक्षी प्राप्टि में सूच का क्या महत्व है तो ड्रेवर ने दिया है यह बात करते हैं अब हम आगे कि सीखने की प्रक्रिया की मुख्य विसेस्ता पठार है यह गतन किसका है सोरेंसन का रोस का रेक्स का नाइट का किसका कतने सीखने की प्रक्रिया की मुख्य विसेस्ता पठार है इसका जो सही उतर है वह है भी रास का इंपोर्टेंट माकल है और यह हमारा वाट्सेप नंबर है जिन उनके अपने भी अभी अभी तक वाट्सेप नंबर नहीं है उ वाटसल नंबर पर हाल लिक के बेज़े हम उसे NCRT की बुक्स हमें जो आपके सोचल साइन से डिलेटेड सबजेक्स उसकी भी NCRT साथ इसाथ कॉमर्स की भी हम NCRT आपको बेज़ देंगे और अभी भी जिन्हों ने हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है प्लीज सब्क्